लंबा content नहीं देख पाते हैं तो कोई बात नहीं, be your best clips पे आप सब different parts में binge watch कर पाओगे चीनोज, अब चीनोज का मतलब सिरफ वो classic चीनोज नहीं होता, जो cotton की बनी होती है, flat front होता है, मतलब कोई pleats नहीं होती ही, मतलब की folds नहीं होते, मतलब वो भी must have है, वो तो आपके पास होनी चाहिए, लेकिन जैसे पहले के जमाने में आपके पास 4-5 type की slim fit चीनोज होनी चाह अब मैं ऐसा क्यों कि सिर्फ आपके पास एक grey slim fit चीनोज होनी चाहिए, cotton वाली, क्योंकि आपके पास brown color में होनी चाहिए, linen material की चीनोज, और ये होनी चाहिए आपके पास slim fit में नहीं, regular fit में, अब मैं ऐसा इसने बोल रहा हूँ, क्योंकि summers चल रही हैं, bro, आपको चाहिए क हवा पास करें आपके पेरों पे और आपके बहाँ पे ताकि आपकी balls में पसीने ना है, और ये जो straight fit या regular fit में होंगी, ये linen material में बहुत अच्छी लगेंगी, अगर आप normal cotton में ले रहे होते तो उतनी अच्छी नहीं लगती, मतलब ये भी आपके thighs से उतनी lose नहीं आएंग कि नीचे जाते जाते ये जाधा पतली नहीं होंगी, और ये end होनी चाहिए, आपके ankles पे ही जाधा लंबी नहीं होनी चाहिए, जाधा छोटी नहीं होनी चाहिए, अब देखो color swap इसमें बहुत सारे ले सकते हो, लेकिन ये video है must haves, मतलब हम versatility को दिमाग में रखेंगे, कि ह हर टाइब के top के साथ चल पाए चीज़े, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ग्रे और ब्राउन, और दोनों की कोई भी shade ले लोगे चलेगा, ग्रे में जाधा light shade मत लेना, और ब्राउन में तो actually आप light shade भी ले सकते हो, beige type का भी ले सकते हो, या फिर dark brown भी ले सकते हो, अब इ स्टाइल नहीं है तो, और ग्रे समे को एक और चीज़ याद आए कि जो subscribe बटन है वो भी gray color का होना चाहिए, अगर white color का है तो उसे अब भी दबा के gray कर दो, please, please, anyway, मेरी favorite चीनोस दो कि मैंने इस वीडियो में दिखाई है, वो सारी नीचे linked है, description में पक्का सजा के ले ले ल झाल